नमस्कार भाइयों, स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel Dream 11 loss cover में। आज मैं बताने वाला हूं कि कौन सा BOWLER किस BATSMAN को OUT करता है। आज चार टिप्स बताऊंगा जो आज तक YOUTUBE पर किसी ने नहीं बताया होगा। जैसे फास्ट BOWLER किस BATSMAN को OUT करता है, स्पिन BOWLER किस BATSMAN को OUT करता है। तो आज इसी topic को क्लियर करेंगे। अभी तक आपने मेरा video को लाइक नहीं किया है तो video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि मेरी हर video का अपडेट आपको मिलता रहे। साथ ही video के डिस्क्रिप्शन से Teligram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आईपीएल की free small league plus grand league की टीम यहीं पर दी जाएगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए video को शुरू करते हैं। अब आपको बताते हैं कि हम कैसे जानेंगे किसी मैच में कि कौन सा BOWLER किस BATSMAN को OUT करता है। तो इस चीज़ को समझने के लिए आपको चार टॉपिक्स को समझना होगा। स्टेप बाय स्टेप सभी टॉपिक्स को हम आपको समझाएंगे। तो पहला topic है कि लास्ट मैच को एनालाइज करना होगा। लास्ट मैच को एनालाइज करने का मतलब जब दोनों टीम आपस में खेली है तो उस लास्ट मैच को देखना होगा। वहां से आपको पता चलेगा कि कौन सा स्पिन BOWLER के सामने कौन सा BATSMAN परेशान रहता है, कौन सा फास्ट BOWLER के सामने कौन सा BATSMAN परेशान रहता है और कौन सा स्पिन किस BATSMAN को OUT कर रहा है और कौन सा फास्ट किस BATSMAN को OUT कर रहा है। तो ये जो फर्स्ट टिप हो गया कि लास्ट मैच परफॉर्मेंस को एनालाइज करना होगा, तब जाके आपको पता चलेगा। दूसरा होता है Player battle। आप Player battle गूगल से सर्च करके देख सकते हैं मैच का किस मैच में फल जोन भी BATSMAN को आपको देखना है उस बैट्समैन सर्च करके देख सकते हैं किस BATSMAN का किस BOWLER के साथ Player battle है। Player battle को मानने का मतलब होता है कि आप जैसे जब से मैच हो रहा है तब से आज तक जितनी बार दोनों टीम, जिस टीम का मैच आज होने वाला है वो टीम पहले दोनों आपस में कितना बार खेला है और उस आपस में जब जितना बार खेला है तो उसमें कौन सा ऐसा BOWLER है जो उस BATSMAN को प्रॉपर बार बार OUT करता है, तो उसको Player battle कहते हैं। तो आपको Player battle निकालना होगा। आप नेट से निकाल सकते हैं, गूगल से निकाल सकते हैं, क्रोम से निकाल सकते हैं, वहाँ से भी आप निकाल के देख सकते हैं कि Player battle क्या होता है और Player battle में कौन BOWLER किस BATSMAN को बार बार OUT करता है। एक बार OUT करता है उसको Player battle नहीं बोलते हैं। बार बार, जैसे चार बार पांच बार हर मैच में वो BOWLER उस BATSMAN को OUT ही कर देता है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको नोटिस करना है। यहाँ से आप जान सकते हैं कि कौन BATSMAN को कौन सा BOWLER OUT करता है। ये हो गया आपका दूसरा topic. तीसरा topic होता है कि दोनों टीमों को आपको एनालाइज करना होगा। ये सबसे बेस्ट रूल है कि दोनों टीमों को एनालाइज करेंगे, उसके स्क्वाड को एनालाइज करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस टीम में कितने लेफ्ट हैंडर BATSMAN है। क्योंकि कोई भी टीम लेफ्ट हैंडर BATSMAN को खिलाता है तो उसके opposite team right hand off break bowler को खिलाता है। इसका लॉजिक है, क्या लॉजिक है कि लेफ्ट हैंडर BATSMAN को जब भी OUT करता है तो 99% right hand off break bowling out करता है। तो जब एक टीम लेफ्ट हैंडर BATSMAN ज़्यादा रखता है तो opposite team right hand off break bowling को रखता है। तो आपको क्या करना है कि दोनों को एक साथ नहीं रखना है। अगर लेफ्ट हैंडर BATSMAN रख रहे हैं तो अपोजिट टीम से right hand off break bowling नहीं रखना है। अगर लेफ्ट हैंडर BATSMAN नहीं रख रहे हैं तो आपको अपोजिट टीम से left hand right hand off break bowler को रखना है। दोनों को एक साथ रखेंगे, अगर आपका BOWLER फ्लॉप गया तो BATSMAN रन बनाएगा तो भी ग्रैंड लीग मिस हो जाएगी। अगर आपका BOWLER विकेट ले लिया तो आपका BATSMAN फ्लॉप हो जाएगा तो भी आपकी ग्रैंड लीग मिस हो जाएगी। तो कहने का मतलब है कि दोनों को एक साथ नहीं लेना है। या तो आप right hand off break bowler को लो तो लेफ्ट हैंडर BATSMAN को मत लो, और लेफ्ट हैंडर BATSMAN को लो तो राइट हैंड ऑफ BOWLER को मत लो। ठीक है, इस चीज़ को समझ गए। क्योंकि कोई भी team right hand off break bowler को क्यों खिलाता है, क्योंकि वो जानता है कि right hand off break bowler left hander batsman के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा रहता है, लेफ्ट हैंडर BATSMAN को OUT करेगा, इसीलिए वो right hand off break bowler को खिलाता है। क्लियर। अब आ जाते हैं हम चौथा पॉइंट पे। तो चौथा टॉपिक आपका है कि दोनों टीमों को फिर से एनालाइज करना है आपको। एनालाइज करने के बाद पता चलेगा कि किस टीम में ज़्यादा राइट हैंडर BATSMAN है। अगर ज़्यादा राइट हैंडर BATSMAN है तो आपको उसके अपोजिट टीम से कम से कम लेफ्ट आर्म स्पिनर BOWLER रखना है, क्योंकि राइट हैंडर BOWLER के राइट हैंडर BATSMAN के खिलाफ लेफ्ट आर्म स्पिनर BOWLER का रिकॉर्ड अच्छा होता है और लेफ्ट आर्म स्पिनर ही ज़्यादा OUT करते हैं राइट हैंडर BATSMAN को। तो राइट हैंडर BATSMAN यही सेम कंडीशन है कि अगर राइट हैंडर BATSMAN ज़्यादा रखते हैं तो आपको अपोजिट टीम से लेफ्ट आर्म स्पिनर BOWLER कम रखना है। अगर आप लेफ्ट आर्म स्पिनर BOWLER ज़्यादा रखते हैं तो अपोजिट टीम से राइट हैंडर BATSMAN कम रखना है। क्यों? क्योंकि अगर BOWLER फ्लॉप होगा तो BATSMAN रन बनाएगा तो भी आपका ग्रैंड लीग मिस हो जाएगा। अगर BATSMAN रन बना दिया, आपका BOWLER फ्लॉप हो गया तो भी आपका ग्रैंड लीग मिस हो जाएगा। तो इसलिए दोनों कंडीशन में आपको समझना है कि राइट हैंडर BATSMAN ज़्यादा रखना है तो लेफ्ट आर्म स्पिनर BOWLER ज़्यादा नहीं रखना है, लेफ्ट आर्म स्पिनर BOWLER ज़्यादा रखते हैं तो राइट हैंडर BATSMAN ज़्यादा नहीं रखना है। इस टिप को आप समझ गए कि अब लेफ्ट आर्म स्पिनर में आप बहुत सारे लोगों का डाउट रहता है कि लेफ्ट आर्म स्पिनर होता क्या है, उसमें कौन कौन से BOWLER आते हैं। तो लेफ्ट आर्म स्पिनर में मैं आपको बता दूं कि एक होता है एल ए ओ, यानी कि लेफ्ट आर्म आर्थोडॉक्स बोला जाता है इसको, ये स्पिनर है। L B S leg break spinner बोला जाता है इसको। L A C left arm chinaman spinner बोला जाता है इसको। और R S C, R S C होता है एक राइट आर्म चाइनामैन होता है। तो सारा टॉपिक्स क्लियर करके मैंने बता दिया। यही चार टॉपिक्स है जिसके आप पता कर सकते हैं कि कौन सा BOWLER किस BATSMAN को OUT करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching me.